जय हिंद, नमस्कार मेरे शेर शेरनियों, लाडलो लाडली, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल commando academy पर। दोस्तों आज का वीडियो मैं काफ़ी बिजी टाइम के बाद में भी मैंने सोचा एक वीडियो बहुत ज़रूरी हो गया है, वो है ssc gd exam को पोस्टपोन लेकर कि ssc gd exam 2021 क्या ये एग्जाम आगे बढ़ेगा या इसकी एग्जाम डेट अब आगे बढ़ेगी या exam postpone हो जाएगा। ऐसा क्यों सुनने में आ रहा है? ज़्यादातर बच्चे जो कमेंट आ रहे हैं मेरे पास में उनके रिगार्डिंग, और अब इसकी जो मैं आपके सामने अपडेट लेके आया हूँ, शायद आपका सुन के पूरा का पूरा आपका मनोबल है वो अलग हो जाएगा। मैं आपको बता दूं लाडलू, जितने भी बच्चे ssc gd की तैयारी कर रहे हैं वो इस समय तक जी जान से मेहनत कर रहे हैं, यानी अपना जितनी हो सकता है फुल, यानी जितना हो सकता है उतना दम लगाए बैठे हैं, रात दिन मेहनत कर रहे हैं, क्योंकि आप सभी को पता है कि इसकी जो एग्जाम डेट है वो 16 नवंबर दे रखी है कि 16 नवंबर से ssc gd के एग्जाम स्टार्ट हो जाएंगे। लेकिन इसके पीछे एक चीज ऐसा हो गया कि पिछली बार और इस बार में एक चीज ऐसा हो गया कि ssc gd ने जो स्टेटस जारी किया था, इस बार क्या किया, ओनली अभी तक यूपी और बिहार के बाद में रुक गया है, स्टेटस जारी नहीं हुआ है। तो अभी बीच में जैसे एक तमिलनाडु स्टेट का कि भाई स्टेटस जारी हो गया है, लेकिन उसके बाद से कुछ रुक सा गया है कि कोई भी स्टेटस जारी नहीं हुआ अभी तक किसी भी अदर स्टेट का, और ना ही किसी का। इससे पहले ssc gd में क्या होता है कि एग्जाम से पहले ssc gd 2018 या उससे पहले क्या होता है कि 15 दिन पहले, एग्जाम के 15 दिन पहले एक लिंक जनरेट होता है जो आपके ईमेल पे आता है, किसका, एडमिट कार्ड का, कि भाई आप अपना एडमिट कार्ड, साथ ही स्टेटस जो रिपोर्ट है वो आपको जल्दी से यानी बैक टू बैक ही दिखाई दे दी जाती है कि आज इस जोन की, कल इस जोन की, परसों इस जोन की, और विद इन 7 डेज आपको टोटल जोन की स्टेटस रिपोर्ट दिखाई दे दी जाती है। यानी सभी स्टेट की जो स्टेटस रिपोर्ट है कि भाई आपका फॉर्म एक्सेप्ट हुआ, रिजेक्ट, तो ये नहीं हुआ। इस बार क्या हुआ कि बिहार और यूपी और बिहार में इतने ज्यादा फॉर्म रिजेक्ट हुए हैं, तो उसके कारण बहुत सारे बच्चे बोल रहे हैं सर जो रिजेक्टेड फॉर्म हुए हैं क्या उनके कारण बाकी स्टेट की स्टेटस रिपोर्ट जारी नहीं होगी, क्या उनको संशोधन का टाइम मिलेगा, या अब एग्जाम अगर उनको संशोधन का टाइम मिला, सीधी सी बात है exam postpone होगा। तो इसको लेके बहुत सारे बच्चों के दिल में यह ख्याल आ रहा है कि सर यूपी बिहार में आपने सुना होगा कोई बोल रहे हैं 10 लाख फॉर्म रिजेक्ट हो गए, कोई बोल रहा है 5 लाख रिजेक्ट हो गए। ये रियल आंकड़ा नहीं है, मैं आपको बता दूं, सिर्फ सुनने में आ रहा है। लेकिन हाँ, मेरे पास में भी यूपी के जैसे 8-10 बच्चे, उनमें से जिन्होंने घर से फॉर्म भरा था, 5-4 बच्चे ऐसे हैं जिनके फॉर्म रिजेक्ट हो गए, ठीक है। और वही मिस्टेक करके राजस्थान के भी बहुत सारे बच्चे बैठे हैं जिनका फॉर्म आगे जाके सीधी बात है डेट की वजह से रिजेक्ट हुआ, तो इनका भी होगा।
लेकिन एसएससी ने इसमें संशोधन करने के लिए एक नोटिस जारी किया था, आप सभी ने देखा होगा S S C dot N I C dot in पर कि आप किन किन कंडीशन में आप संशोधन कर सकते हो और किन किन कंडीशन में आप संशोधन नहीं कर सकते। उस नोटिस में मैंने एक वीडियो बनाया था, उसमें पांच टाइप दी हुई थी कि अगर इन टाइम से दूसरा आप अपना रिजेक्शन का रीजन जान सकते हो एसएससी की ऑफिशियल ईमेल आईडी पर मेल करके, अपना रजिस्ट्रेशन नंबर देके अपनी मेल आईडी से आप अपनी पूरी जानकारी प्राप्त कर सकते हो कि किस कारण आपका फॉर्म रिजेक्ट हुआ। अगर गलती से हुआ तो आप उसको सही करा सकते हो, आप एग्जाम का अगर आपने सेंटर गलत भर दिया तो उसको सही करा सकते हो। साथ ही कि आपके नेम में अगर कोई मिस्टेक हुई है तो उसको अलग अलग दे रखा है, लेकिन फोटो के नीचे साइन या जो डेट, फोटो की जो डेट थी उसके लिए कोई संशोधन नहीं लिख रखा। लेकिन यहाँ पर यूपी और बिहार जो इस जोन का जो आया था उसमें बहुत सारे बच्चों के स्टेटस रिपोर्ट में रिजेक्ट हो गए थे। उसके बाद से किसी और स्टेट का जैसे आया नहीं है, जैसे अभी तक राजस्थान, पंजाब, इनका बाकी जितने भी स्टेट है उनका किसी का आया नहीं है, तो सभी के दिल में कहीं ना कहीं हो गया कि ये स्टेटस जारी नहीं कर रहा। और आपको ये भी पता है कि कम से कम पंद्रह दिन पहले एक लिंक जनरेट होता है जिससे आपको क्लियर हो जाता है कि आपका जो एग्जाम है वो कहाँ होगा, आपका एडमिट कार्ड का एक लिंक आता है और एग्जाम से चार दिन पहले, चार से पांच दिन पहले आपका एडमिट कार्ड ही आ जाता है। वो भी इसका भी लिंक आपके मेल के माध्यम से आता है। कैसे आता है? ईमेल के माध्यम से आता है, ईमेल के माध्यम से आपका आ जाता है लाडलो एडमिट कार्ड। तो ये इस बार ऐसा क्यों हो रहा है कि ना तो अभी तक बाकी स्टेट की स्टेटस रिपोर्ट आई है, दो तारीख आज हो गई है, दिन बचे हैं चौदह, तो जिनके पहले जो सोलह तारीख का जिनका एग्जाम होना, उनकी अगर स्टेटस रिपोर्ट ही नहीं आई है तो उनका एग्जाम कैसे होगा, उनका एडमिट कार्ड कैसे? आप सोचिए कि उनका एडमिट कार्ड कैसे आएगा अगर उनकी स्टेटस रिपोर्ट ही नहीं आई है। तो सबसे पहले वो अपनी स्टेटस रिपोर्ट तो देखना चाहते हैं, स्टेटस रिपोर्ट आने के बाद में फिर एडमिट कार्ड आएंगे, फिर एग्जाम देंगे। तो आप सोचिए कि जिनका एग्जाम सोलह तारीख को है, मान लो बहुत सारे बच्चे ऐसे होंगे जिनका एग्जाम सोलह नवंबर को ही है, तो वो केवल ये तो है नहीं कि केवल यूपी या बिहार के ही होंगे, बाकी अदर स्टेट के भी तो होंगे, क्योंकि एग्जाम सभी स्टेट में साथ चलेगा, शिफ्ट तो सभी स्टेट में साथ चलेगी ना। तो जिनका मान लो कि अब राजस्थान का है कोई या कोई और स्टेट का है, तो इनकी अगर स्टेटस रिपोर्ट अभी तक नहीं आई है तो एडमिट कार्ड भी नहीं आएंगे, सीधी सी बात है। और एडमिट कार्ड नहीं आएंगे तो एग्जाम भी नहीं होगा। तो इस चीज से चिंतित होकर बहुत सारे बच्चों ने मेरे को कमेंट भी किया है, कॉल भी, मैं जितने भी मेरे हेल्पलाइन नंबर पे कॉल आया है वो इससे ज़्यादा रिगार्डिंग आया, तो मैंने बोल दिया कि भाई इसकी मैं एक वीडियो बना देता हूँ ताकि आपको कुछ डाउट क्लियर कर दूँ, ठीक है। साथ ही एक चीज़ और बता दूं लाडलो, जो राजस्थान पुलिस की और यूपी पुलिस, ठीक है, राजस्थान पुलिस और यूपी पुलिस की तैयारी कर रहा है और आर्मी की, तो हमारे जो नए बैच है अकेडमी के वो आठ ग्यारह से स्टार्ट लाड लो, आठ ग्यारह दो हजार इक्कीस से गारंटी बैच चलते हैं, आपका सिलेक्शन नहीं तो फीस नहीं।
ठीक है, आप आ सकते हो लाडलो हमारी एकेडमी में। इसके लिए हेल्पलाइन नंबर आपको दिया हुआ है, फिर बता दूँ 9588810608। याद रखना इस नंबर पे आपको सिर्फ 10608 अकेडमी से संबंधित जानकारी मिलेगी, बाकी और किसी चीज के लिए इनको परेशान ना करें। ठीक है, अब लाडलो आपकी इस बात पर आते हैं। हाँ, ये नंबर है, अगर जो अकेडमी में आना चाहता है, आर्मी की तैयारी करना चाहता है, यूपी पुलिस की, राजस्थान पुलिस के नए बैच स्टार्ट हो रहे हैं 8/11 से। साथ ही अगर आप दिल्ली पुलिस की करना चाहते हैं या आरपीएफ कांस्टेबल की करना चाहते हैं या रेलवे किसी एग्जाम की तैयारी करना चाहते हैं तो भी आ सकते हैं। हाँ, एक एसएसबी एससीएम का भी है भाई, एसएसबी एससीएम, ये तीनों बैच 8 तारीख से स्टार्ट है, आप आ सकते हैं। तो अब मैं बताऊं कि 16 नवंबर तक एग्जाम है, 14 दिन का समय अब आपके सामने बचा है। दीपावली की स्टाफ सिलेक्शन कमीशन में भी छुट्टियां होंगी, इसमें कोई शक नहीं। जब पूरे देश में छुट्टियां तो स्टाफ सिलेक्शन कमीशन में भी होगी। अदर स्टेट का अभी भी कोई स्टेटस रिपोर्ट आया नहीं है, स्टेटस रिपोर्ट से पहले एडमिट कार्ड आएगा नहीं, ये भी बात पक्की है। और केवल यूपी में एग्जाम हो जाए, बिहार में एग्जाम हो जाए, ऐसा हो नहीं सकता। तो क्या रीजन है कि एडमिट कार्ड वो जारी नहीं किया? अब मैं आपको पहले, सबसे पहले इसके रीजन बताने से पहले आपको मैं बता देता हूं लाडलो कि जितने भी बच्चे जो ssc gd की तैयारी कर रहे हैं लाडलो, आप एग्जाम को लेकर ये कभी मत सोचना कि पेपर नहीं होगा, कि पेपर 16 तारीख से नहीं होगा। मैं आपको एक चीज बता दूं, ssc gd हर बार उसका पिछला पैटर्न चेंज करती आई है, हर बार चेंज करती है, इसमें कोई शक नहीं। जैसे 2015 वाली वैकेंसी में लगा था, 2018 वाली वैकेंसी में जो बच्चे लगे थे उनमें और इनमें रात और दिन का फर्क आता जाता है एसएससी में। तो अगर उन्होंने स्टेटस रिपोर्ट जारी नहीं किया तो उनको ये नहीं कि स्टेटस रिपोर्ट जारी करने के लिए उनको 10 दिन का समय चाहिए, 1 मिनट का समय है, एक लिंक जनरेट करेगा और आपकी स्टेटस रिपोर्ट आ जाएगी। ठीक है, अब बात रही कि एडमिट कार्ड का जो लिंक है वो 10 से 15 दिन पहले ही आ जाता है। ठीक है, जिससे आपको पता चल जाए कि आपका सेंटर कौन सी जगह है, और एक्चुअल सेंटर के लिए एक्चुअल जो एडमिट कार्ड है वो आपका 4 या 5 दिन पहले आता है। तो जरूरी नहीं कि हर बार वो वैसा ही पैटर्न अपनाए। इस बार उन्होंने ऐसा कर लिया कि हम स्टेटस रिपोर्ट दे देंगे और उसके बाद में डायरेक्ट 3 या 4 दिन पहले उनको एडमिट कार्ड दे देंगे। तो लाडलो, जब तक एसएससी की ऑफिशियल वेबसाइट यानी ssc.nic.in पर कोई ऑफिशियल उनकी तरफ से नोटिस नहीं आता है तो रात को 12 बजे भी वो जारी करके आपका एग्जाम करवा सकते हैं। 16 नवंबर से ध्यान रखना, एसएससी के एग्जाम बहुत कम रेयर केस में पोस्टपोन्ड होते हैं, ध्यान रखना। इनकी बाकी चीजें पोस्टपोन चलती रहती है लेकिन एग्जाम बहुत कम। तो मैं बता दूं, लिंक वो जरूरी नहीं कि आपको 15 दिन पहले दे, स्टेटस रिपोर्ट ये जरूरी नहीं कि वो 1 महीना पहले दे।
अगर वो इसमें संशोधन कराता है यूपी बिहार में तो उसको फिर सभी स्टेट में संशोधन कराना पड़ेगा। संशोधन होगा तब एग्जाम नहीं होगा। लेकिन उन्होंने एक नोटिस जारी करके साफ कर दिया है कि हम संशोधन नहीं कराएंगे। केवल उन्होंने पांच कंडीशन रखी थी जिनमें संशोधन हो सकता है, उसमें फोटो पर साइन वाला नहीं है। तो यानी संशोधन ज्यादा वो नहीं कराएगा। उन्होंने संशोधन नहीं, उन्होंने कहा मेल कर सकते हैं आप, तो इसके हम चेक करके आपको वापस जो इंक्वायरी है वापस आपको दे देंगे आपकी जानकारी। तो बाकी उन्होंने ऐसा कुछ नहीं कहा अभी तक कि इंक्वायरी हम मतलब कि हम ये करवा देंगे, स्टेटस रिपोर्ट आपकी चेक करने के बाद में संशोधन। उन्होंने नोटिफिकेशन में पहले ही बोला था कि कोई भी किसी भी प्रकार का संशोधन नहीं होगा। तो स्टेटस रिपोर्ट जरूरी नहीं कि आज तीन तारीख तक अगर उन्होंने नहीं दी तो अगर उनको देना होगा तो पाँच तारीख को एक साथ ही बच्चे हुए सारे स्टेट के एक साथ भी दे सकता है, नहीं तो पाँच और छः ऐसे करके दो दिन में दे सकता है। और एग्जाम में सोलह तारीख को तो बारह तारीख को एडमिट कार्ड का लिंक दे सकता है। इसीलिए मेरा कहने का मतलब यह है कि आप निराश ना होइए, आप ये मत सोचिए कि एग्जाम पेपर नहीं होगा। किसी भी कंडीशन में आप अपने दिमाग में ऐसा ख्याल न लाए। किसी भी समय एग्जाम आपको डेट दे रखी है, जब तक वो नोटिस जारी नहीं करते तब तक आपको ये मान के चलना है कि हंड्रेड परसेंट एग्जाम दी हुई डेट पे ही होगा। हंड्रेड परसेंट एग्जाम दी हुई डेट पे ही होगा लाडलो, इसमें कोई शक नहीं है, आपको निराश होने की जरूरत नहीं है। दी हुई डेट पे ही एग्जाम होगा, डिले होने का कोई रीजन नहीं है खासा बड़ा कि इसके कारण डिले हो सकता है, कोई कोरोना की मार नहीं है, देश में सब कुछ ओपन है। तो एग्जाम होने के चांस सबसे ज़्यादा ज़्यादा है। आप ये मत सोचिए, आप बहुत सारे बच्चे जो पढ़ाई की उनकी गति है उसको डाउन कर बैठे हैं इस चीज़ को सोच सोच के। आपको अपनी पढ़ाई की गति को डाउन नहीं करना है, एग्जाम समय पे ही होगा ये विश्वास रखिए और तैयारी शानदार तरीके से कीजिए। आप में से ज़्यादातर लोगों की तैयारी प्रभावित हो गई है इस सोच के साथ कि पेपर होगा या नहीं। तो मैं बताऊं, पेपर होगा ही होगा, इसमें कोई शक नहीं है। अगर उन्होंने नोटिस जारी किया है कि भाई हम बदलाव नहीं करेंगे, नहीं तो वो नोटिस जारी कर देते अब तक। इसीलिए पोस्टपोन्ड वाली सोच ना रखे लाडलू। अगर होगा तो ऑफिशियल जो वेबसाइट जिस दिन आ जाए S S C dot N I C dot in पर, तब मान लेना। उससे पहले आपको अपनी तैयारी में बिल्कुल भी कमी नहीं करनी है, जी तोड़ मेहनत करनी है। अंतिम समय अगर आप पोस्टपोन पोस्टपोन करते रहे और आपका नैया डूब जाएगी। ठीक है लाडलो, दमखम से तैयारी करिए मेरे लाडलो। जय हिंद, जय भारत।